Which among the following is the strongest Bronsted base? देखिए स्ट्रॉन्ग bronsted base क्या होता है, जो कि प्रोटॉन एक्सेप्टर है, बेसिकली प्रोटॉन लेने हैं उसे। अब कुल मिला के अब इन सब में अगर देखोगे, देखिए एनिलिन में जब या जो नाइट्रोजन के बेसिस हैं लोन पेयर की वजह से ज्यादातर अपने, अ, एसिडी, बेसिसिटी दिखाते हैं। Availability of these nitrogen lone pair ये डिसाइड करता है कि कितने आपका स्ट्रॉन्ग एसिड बेसिसिटी वो कोई कंपाउंड नाइट्रोजन का दिखाएगा, समझ रहे हैं <clears throat> ना। फॉर एग्जाम्पल मैं ये समझूं कि देखिए मेरा ये लोन पेयर है, मेरा कुछ भी हो सकते हैं, और इस पे जब H positive है तो कितनी इजीली ये लोन पेयर इसको अट्रैक्ट कर लेता है अपनी तरफ, वो बेसिसिटी दिखा रहा है, करेक्ट। अब इन सब में अगर आप गौर से आप देखोगे, देखिए N के ऊपर ये C H two C H two है, ठीक है, प्लस आई इफेक्ट सबका दिख रहा है, इन, इसमें भी प्लस आई इफेक्ट है, ये भी प्लस आई है, सिमिलरली ये प्लस आई है, ये भी प्लस आई इफेक्ट दिख रहा है। एंड मैं इधर भी कह सकता हूँ कि जो ये लोन पेयर है इसके साथ इसमें कंजुगेशन में भी है और प्लस आई भी है, लेकिन लोन पेयर इसके साथ कंजुगेशन में तो फ्रीली अवेलेबल इतना नहीं है हमारा इस बॉन्ड के साथ। लेकिन अब इस केस में आप देखोगे कि अच्छा ये तो फ्रीली अवेलेबल नहीं है क्योंकि कंजुगेशन में है, तो ये सबसे वीक बेस बन गया इस केस में, ठीक है, ये तो मैं कह दिया सबसे वीक बेस है। अब इसमें, इसमें आप कंपेयर करोगे तो C H two C H three, C H two C H three plus I effect है, प्लस आई इफेक्ट नाइट्रोजन में इसमें तीन के हैं और इसमें ए, इसका है, लेकिन इसमें क्या है बल्कीनेस ज्यादा बढ़ गई, समझ रहे? लेकिन इस केस में भी क्या हो जाएगा, मैं कह सकता हूं कि चलो ठीक है ए और बी में ए ज्यादा बेसिक हो गया then B, okay. लेकिन इस केस में अगर आप देखोगे डी का, डी का क्या है, ये मोस्ट बेसिक हो गया। रीजन बीइंग, अब रीजन इसका आप समझना, रीजन है इसका पिरामिडल इन्वर्जन। ये एक बहुत अच्छा टेम्पलेट क्वेश्चन है, ठीक है। जब भी आपको क्वेश्चन बेसिक पूछा, आपको इस तरह का दिख गया ना कंपाउंड बाई, तो आप बाईसाइक्लो कंपाउंड ये दिख जाएंगे। देखिए पिरामिडल इन्वर्जन क्या होता है कि एक तरह से, एक तरह से आप ये मानो एन ये वाला था, ये जो लोन पेयर है ना ये इन्वर्ट होता रहता है, मतलब ये क्या होगा, ये लोन पेयर है ना, एक तरह से सोचो ऊपर से इसको मैं पुश कर रहा हूं, थोड़ी देर के लिए यहाँ आ गया, ये जो लोन पेयर है ये जब मैं इसको पुश कर रहा हूं ये स्ट्रेट हो जाते हैं, प्लेनर, फिलहाल प्लेनर नहीं है ये एस पी थ्री, लेकिन यहाँ प्लेनर हो जाते हैं। और जब इसको और पुश करता हूं नीचे तो लोन पेयर नीचे हो गया और ये जो डंडियां थी ये ऊपर हो गई। तो ये जो ऊपर नीचे ऊपर नीचे है ये चलता रहता है, समझ रहा। इसकी वजह से जब मेरा ये कि मैं कह सकता हूं, जब मैं इन सबको कंपेयर, इन ए बी सी को कंपैरिजन कर रहा हूं कि इन सब में नाइट्रोजन इन्वर्जन हो रहा है, पिरामिडल इन्वर्जन हो रहा है, क्योंकि जब H positive आएगा, हो सकता है अभी तो यहाँ पे H positive इधर था दिख गया, लेकिन कुछ सेकंड के बाद ये वाला नीचे आ गया N, तो जो H positive यहाँ था तो उसको नहीं दिखा, एक सिंपल सा एक्सप्लेनेशन। लेकिन जो बाईसाइक्लो कंपाउंड्स होते हैं वो पिरामिडल इन्वर्जन नहीं दिखाते due to the torsional strain.
ठीक है। और ये वाले क्या है, जैसे अगर लोन पेयर ऊपर है तो ऊपर ही रहेगा। एक टेक्स्ट बुक क्वेश्चन है, मतलब समझो कि इस तरह का आप ये नहीं है कि ज्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं है, इस तरह कंपाउंड दिख गया आपको तो आप, आप उसी तरफ आपका दिमाग जाना चाहिए इन, इसमें, ठीक है, समझ में आया। तो अब क्या है, क्योंकि इन सब में तो पिरामिडल इन्वर्जन हो रहा है, कभी अवेलेबिलिटी है ऊपर कभी नीचे अवेलेबिलिटी, प्रोटॉन कभी ऊपर है तो दिख जाएगा, नहीं है तो नहीं, समझ रहे कि सपोज ऊपर से आ रहा है, इसमें तो जहाँ है वहीं है, आ रहा है प्रोटॉन दिख जाए, इसकी फिक्स्ड लोकेशन है, ये लोकेशन चेंज करता जा रहा है लोन पेयर, बस ये एक रीजन बन जाता है। तो फिलहाल जो आपका इसमें क्या हो जाएगा कि जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी है। समझ में आया आपको?